वेल्कम एक दोस्तों रैसलिंग हिंदी कबर में आज मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया है कि WWE ने इंडियन रैसलर महाबली सेरा को निकाल दिया है जो हमारे लिए काफी बुरा है लेकिन एक और बुरी खबर है कि हैल इनसे से पहले ही रॉक एक और रैसलर ने ओफेसली त और पर अपनी रिटाइनमेंट ले ली है और वो रैसलर है मैट हॉल्डी तो अपने रिटाइनमेंट पर इन्होंने क्या कहा है आप इस यूडियो में खुद देख लिजिए आपना मैट और प्रिती है बोल्ड वोस्पेश यूडियो तो निटीज यूग बग्ड़ इस नाव जा भी बीजिज़ यूविज बिएप बूद यूओ जल्ट अवर में टूबफेसली में वह बास्वान प्रेश थाल्स्मान स्क्राहर स्ल्मान फूठमाने, घुज मीवि if I'm gonna be wrestling any longer or not. And WWE, fortunately, they'll let me fulfill all my advertised commitments. But tonight here in Corpus Christi, this was the last advertised commitment I had. And I never say never, or as Woken Mount Hardy would say, never say never! But tonight here in Corpus Christi is most likely the last time you'll ever see Woken, Matt Hardy, in the WWE ring. Well, Matt, what's next? Well, I have two young kids and a wife. It's time for me to go. It's time for me to go home.